एक और बड़ी खबर का रुक करेंगे शामली से आ रही है एक और बड़ी खबर आपको बता दें पताखा फैक्टरी में भेंकर विस्पोर्ट हुआ है एक महिला सहित दो लोगों की मौत हो गई शामली से इस वक्त की बड़ी खबर तो पताखा फैक्टरी में भीशनाग लग पंकज आप से जानना चाहेंगे कब और कैसे या आग लगी विस्फोट हुआ है पटाखा फैक्ट्री में अभी क्या इस्तिति है अगर अभी की सिद्धी की बात की जाए तो पुलिस विबाग और दंगल विबाग का जारी है फिलार लोगों को अंदर जो फसे हुए लोग है उनको निकालने की कोशिश की जारी है लेकिन इसमें आपको बता थे विस्फोट एक बहुत बड़ा विस्फोट हुए है इसमें यहां पर पटाचे बनाने का जो काम किया जा रहा था वरकरो द्वारा उसको लेकर के अभी संदिक पता जारा कि संदिक तरीके सा आग लगी पंकच कितने लोग अभी भी फसे हुए हैं जिनको रेस्क्यू करने के लिए लगातार कवायत जारी है पंकच बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस तमाम जानकारी के लिए अपडेट देने के लिए तो यह थे समवादाता पंकच अपडेट दे रहे थे शामली की तो शामली से ये बड़ी खबर आ रही है जहां एक महिला सहीद दो लोगों की मौत हुई है पडागा फैक्टरी में भीशनाग लगी हुई है और विस्पोर्ट भी वहाँ पर हुआ है जबरदस्ट विस्पोर्ट की चपेट में आने से तीन लोगों की मौत हो गई तो दिल्ली सहरनपूर हाइवे की घटना शामली की पड़ागा फैक्टरी में भेंकर विस्पोर्ट हुआ है एक महिला समेथ दो लोगों की मौत हो चुकी है और कई लोग अब भी फसेफ हुए हैं जिनको बचाने के लिए कोशिशें लगातार की जा रही है अब से कुछी देर में आपको तस्वीरे भी हम दिखाएंगे एक्स्क्लूसिफ तस्वीरे घटना की तो एक महिला सहिद दो लोगों की मौत हो गई है आपको बता दें पटाखा फैक्टरी में भीशनाग लगी है और कई लोगों के अंदर फसे होने की आशंका है लगातार उन्हें बचाने के प्रयास किया जा रहे हैं दिल्ली सहरनपुर हाईवे पर इस्थित है शामली पटाखा फैक्टरी जिसमें भैंकर विस्पोर्ट हुआ और सबसे पहली तस्वीरें घटना की आप देख रहे हैं एबीपी गंगा पर पटाखे फटने की आवाज भी इन तस्वीरों में आप सुन सकते हैं सबसे पहले और एक्स्क्लूसिव तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर हैं वीपी गंगा पर आप देख रहे हैं इस हाथसे से जुड़ी खुई एक्स्क्लूसिव तस्वीरें तो ये शामली के पता का फैक्टरी है जहां पर भीशन आग लगी विस्पोर्ट हुआ और अब भी पता के पटने की आवाजें वहां से आ रहे हैं कई लोग बताया जा रहा है इस हाथसे में फसे हुए हैं जिनको बचाने के प्रियास किये जा रहे हैं तो विस्पोर्ट कितना जबरदस्ट रहा होगा इन तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है यहां जो दिवार है वो पूरी तरह से ढह चुकी है तो मलवा बिकरा पड़ा है और विस्पोर्ट वहाँ पर जबरदस्ट वा जिसकी चपेट में आने से दो लोगों की मौत होने की खबर आ रही है और कई लोग अब भी फसे हुए हैं जिनको बचाने के लिए लगातार कोशिचें जारी हैं तो सबसे पहले और सब एक्स्क्लूसिफ तस्वीरे इसक्ताप अबी पी गंगा पर देख रहे हैं ये शामली की पताखा फैक्टरी है जहां पताखे फट रहे हैं वह भीशनाग लग गई और विस्पोर्ट भी जबरदस्त हुआ जिसकी चपेट पे आने से दो लोगों की एक महिला समेट दो लोगों की मौत कुई है और कई लोग अब भी फसे हुए बताय जा रहे हैं जिनने बचाने के लिए लगातार कोशिच की जा रही है तो धुआ ही धुआ और मलबा ही मलबा नजर आ रहा है समवादाता पंकज प्रजापती हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं पंकज तस्पीरे भी हमारे दर्शक देख रहे हैं और इन तस्पीरों को देखकर अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है कितना जबरदस्त विस्पोर्ट यह रहा होगा वहाँ जो दिवार है वो पूरी तरह से ढह गई है अब भी पटाके वहाँ पर फट रहे हैं अभी क्या इस्तिति है और किस तरह की कोशिशे जो हैं लोगों को बचाने के लिए की जा रही है संपर्क हमारा तूट गया है पंकच से दوبारा संपर्क करने की हम कोशिश करेंगे तस्वीरे बहराल आप देख रहे हैं एबी पी गंगा पर सबसे पहले और एक्स्क्लूसिव तस्वीरे इस हादसे की आप देख रहे हैं जिने बचाने के लिए कोशिशें लगातार की जा रहे हैं प्रियास किये जा रहे हैं तो इन तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है कि एविस्पोर्ट कितना जबरदस्त रहा होगा अब भी वहाँ पठाके फट रहे हैं कई लोग यहाँ पर पठाके बनाने का काम कर रहे हैं सबसे पहले खबरे पाने के लिए ABP गंगा को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीज़े फेस्बुक पर लाइक कीज़े फेस्बुक पेज है www.facebook.com.abp.gंगा ट्वीटर पर भी फॉलो कीज़े हमारा ट्वीटर है www.twitter.com.abp.gंगा